नमस्कार, VKBNews की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मुंबई में कोरोना की तीसरी लहर पूरी तरह से कमजोर हो गई है, लेकिन प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि विशेषज्ञों का ऐसा मानना है कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर मार्च मध्य तक चल सकती है। वहीं शिवसेना सांसद संजय राउत ने दो टूक कहा है कि अब महाविकास आघाड़ी ही महाराष्ट्र का राजनीतिक भविष्य है। इसी बीच प्रदेश में सत्ताधारी महाविकास आघाड़ी के तीनों दलों के बीच 106 नगर पंचायतों में नगराध्यक्ष पद के चुनाव के लिए तालमेल हो गया है। तो मुस्लिम समाज के प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को यूपीएससी परीक्षा की तैयारी कराने के लिए हज हाउस समिति की ओर से बनाए गए कोचिंग एंड गाइडेंस सेल से 100 से ज्यादा विद्यार्थियों को बाहर किए जाने को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। उधर कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि आज के ही दिन देश के पहले आतंकवादी गोडसे ने गांधी का वध किया था। प्रवीण दरेकर ने इस बयान के लिए आड़े हाथ लेते हुए कहा कि पटोले की अपनी जुबान पर लगाम नहीं रहती, उन्हें माफी मांगनी चाहिए। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। देश की आर्थिक राजधानी में कोरोना की तीसरी लहर पूरी तरह से कमजोर हो गई है। इसका अंदाजा अस्पतालों में कम हो रहे मरीजों के भार से लगाया जा सकता है। 22 दिन पहले तीसरी लहर के उफान के समय अस्पतालों में भर्ती मरीजों का प्रमाण इक्कीस दशमलव चार फीसदी था, जो रविवार को गिरकर छह फीसदी तक पहुंच गया। इसका आकलन करें तो महज 22 दिनों में ही अस्पतालों में भर्ती मरीजों का प्रमाण पचानवे फीसदी घटा है। बता दें कि मुंबई में 21 दिसंबर को कोरोना की तीसरी लहर ने दस्तक दी थी। नए वर्ष की शुरुआत में तीसरी लहर उफान पर रही। 8 जनवरी को कोरोना के नए मरीजों की संख्या 20,000 के पार हो गई थी। इसी दौरान अस्पतालों में भर्ती मरीजों का प्रमाण इक्कीस दशमलव चार फीसदी तक पहुंच गया। पैंतीस हजार बेड में से सात हजार से अधिक बेड पर मरीज भर्ती थे। 10 जनवरी के बाद से नए केसेस में गिरावट देखी गई। अब नए मरीजों की संख्या डेढ़ हजार मरीजों के नीचे आ गई है। घटती मरीजों की संख्या के चलते अस्पताल से मरीजों का भी भार कम होने लगा है। इसी बीच स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि विशेषज्ञों का ऐसा मानना है कि कोरोना वायरस की तीसरी लहर मार्च मध्य तक चल सकती है। अलावा इसके प्राथमिक जानकारी के मुताबिक कोरोना वायरस का नया वेरिएंट यूक्रोन ज्यादा खतरनाक और घातक हो सकता है। टोपे ने कहा कि इन तमाम इनपुट के बाद राज्य की स्वास्थ्य मशीनरी किसी भी नए वेरिएंट का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार और सक्षम है।
शिवसेना सांसद संजय राउत ने स्पष्ट कर दिया है कि अब शिवसेना और बीजेपी के बीच गठबंधन की कोई गुंजाइश ही नहीं है। अब शिवसेना, एनसीपी, कांग्रेस का सत्तारूढ़ गठबंधन महाविकास आघाड़ी ही महाराष्ट्र का राजनीतिक भविष्य है। राउत ने ये बड़ी बात शिवसेना के मुखपत्र में प्रकाशित होने वाले अपने साप्ताहिक स्तंभ में कही है। शिवसेना नेता संजय राउत पर बीजेपी नेता किरीट सोमैया द्वारा वाइन उद्योग से जुड़े होने का आरोप लगाए जाने के बाद संजय राउत ने सोमैया पर पलटवार करते हुए कहा है कि यदि उनके परिवार की कोई वाइनरी है तो सोमैया उसे अपने कब्जे में ले ले और चलाकर दिखाए। सोमैया ने आरोप लगाया था कि संजय राउत की बेटियों की वाइन उद्योग में भागीदारी है और उन्होंने इसके कुछ दस्तावेज भी दिखाए थे। इसका जवाब देते हुए राउत ने उल्टा सवाल किया है कि क्या कोई व्यवसाय करना गुनाह है। राउत ने पूछा है कि क्या किरीट सोमैया का लड़का चना मूंगफली बेचता है? क्या अमित शाह का बेटा केला, सेब और ढोकला बेचता है? कौन क्या व्यवसाय करता है, यह उनका व्यक्तिगत मामला है। हम पर आरोप लगाया जा रहा है कि हमारी वाइन बनाने वाली वाइनरी है। अगर हमारे नाम पर कोई वाइनरी है तो हम उसे बीजेपी नेताओं के नाम करने को तैयार है। प्रदेश में सत्ताधारी महाविकास आघाड़ी के तीनों दलों के बीच 106 नगर पंचायतों में नगराध्यक्ष पद के चुनाव के लिए तालमेल हो गया है। महाविकास आघाड़ी मिलकर नगराध्यक्ष पद के चुनाव में उतरेगी। रविवार को महाविकास आघाड़ी के तीनों दलों ने साझा पत्र के जरिए स्थानीय नेताओं से अधिक से अधिक नगराध्यक्ष निर्वाचित करने की अपील की है। इस आह्वान पत्र पर प्रदेश राकांपा के अध्यक्ष तथा जल संसाधन मंत्री जयंत पाटिल, शिवसेना के नेता तथा प्रदेश के उद्योग मंत्री सुभाष देसाई और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले के हस्ताक्षर है, जिसमें तीनों नेताओं ने कहा है कि 106 नगर पंचायतों, भंडारा और गोंदिया जिला परिषद और पंचायत समितियों के चुनाव में महाविकास आघाड़ी को बड़ी सफलता मिली है। न्यूनतम साझा कार्यक्रम के तहत विकास के लिए प्रत्येक नगर पंचायतों में महाविकास आघाड़ी का नगराध्यक्ष निर्वाचित होना आवश्यक है। इसीलिए स्थानीय स्तर पर ईमानदारी से प्रयास करके महाविकास आघाड़ी के घटक दलों के सभी नगर सेवकों को विश्वास में लिया जाए और नगर पंचायतों में अधिक से अधिक नगराध्यक्ष निर्वाचित कराने का प्रयास किया जाए। हाल ही में हुए नगर पंचायतों के चुनाव में महाविकास आघाड़ी के तीनों दलों के बीच कुछ जगहों पर गठजोड़ हुआ था, जबकि कई नगर पंचायतों में तीनों दलों ने अलग अलग चुनाव लड़ा था। इस चुनाव में भाजपा के सबसे अधिक नगर सेवक निर्वाचित हुए थे, जबकि राकांपा दूसरे, कांग्रेस तीसरे और शिवसेना चौथे स्थान पर थी। मुस्लिम समाज के प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को यूपीएससी परीक्षा की तैयारी कराने के लिए हज हाउस समिति की ओर से बनाए गए कोचिंग एंड गाइडेंस सेल से सौ से ज्यादा विद्यार्थियों को बाहर किए जाने को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। हज हाउस समिति की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि मंत्रालय ने कभी विद्यार्थियों की संख्या बढ़ाकर 200 करने को मंजूरी नहीं दी, इसलिए उचित प्रक्रिया और मानदंडों का पालन किए बिना भर्ती किए गए विद्यार्थियों को बाहर का रास्ता दिखाया गया है।
दरअसल यूपीएससी में मुस्लिम समाज का प्रतिनिधित्व बढ़ाने के लिए साल 2009 में कोचिंग एंड गाइडेंस सेल्स बनाया गया था। इसके तहत परीक्षा के बाद चुने गए 100 प्रतिभाशाली मुस्लिम विद्यार्थियों को यूपीएससी की तैयारी के लिए कोचिंग, रहने खाने, लाइब्रेरी और किताबों आदि की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। विद्यार्थियों का चयन लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के बाद होता है। इनमें से 50 विद्यार्थियों का खर्च हज कमेटी ऑफ इंडिया उठाती है, जबकि सेंट्रल वक्फ काउंसिलिंग ऑफ इंडिया 50 विद्यार्थियों का खर्च उठाती है। लेकिन यहाँ पिछले कई सालों से विद्यार्थियों की संख्या लगातार बढ़ रही थी और ये 200 के पार पहुंच गई थी। जब अतिरिक्त विद्यार्थियों को बाहर करने की प्रक्रिया शुरू की गई तो कई विद्यार्थी नाराज हो गए, लेकिन हज समिति ने सफाई दी है कि यहाँ तैयारी के लिए सिर्फ 100 विद्यार्थियों को मंजूरी है, इसलिए अतिरिक्त विद्यार्थियों को बाहर किया गया है। हज समिति नए विद्यार्थियों को मौका देना चाहती है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले एक बार फिर निशाने पर है। रविवार को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर दादर स्थित कांग्रेस मुख्यालय तिलक भवन में आयोजित कार्यक्रम में पटोले ने कहा कि आज के ही दिन देश में पहले आतंकवादी गोडसे ने गांधी का वध किया था। फिर पत्रकारों से बातचीत में भी पटोले ने कहा कि गांधी का वध हुआ भी होगा, लेकिन गांधी एक विचार है। उनके विचार आजादी के पहले और उसके बाद कायम रहेंगे। गांधी हमेशा नायक रहेंगे। गांधी की हत्या के बजाय वध शब्द के इस्तेमाल पर भाजपा ने पटोले की निंदा की है। विधान परिषद में विपक्ष के नेता प्रवीण दरेकर ने कहा कि पटोले की अपनी जुबान पर लगाम नहीं रहता। एक बार फिर से उनकी जुबान फिसल गई है। पटोले को अपने बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए। दरेकर ने कहा कि पटोले ने पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ भी विवादित टिप्पणी कर चुके हैं। दरेकर के बयान पर निशाना साधते हुए प्रदेश कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता अतुल लोंढे ने कहा कि भाजपा के नेता दो मुहा सांप है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का उल्लेख करते समय गलत शब्द का प्रयोग कर दिया था। उस समय भाजपा ने कहा था कि प्रधानमंत्री की जुबान फिसल गई थी। अब पटोले के मुंह से गांधी की हत्या के बजाय वध शब्द निकल गया तो उनकी आलोचना की जा रही है। आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। इस बार एक और अध्याय की बारी है। बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है। शुरुआत में दोनों सत्रों को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि सरकार के निरंतर प्रयासों से भारत एक बार फिर विश्व की सर्वाधिक तेजी से विकसित हो रही अर्थव्यवस्थाओं में से एक बन गया है। वहीं गुजरात के आतंक विरोधी दस्ते ने पुरानी दिल्ली के दरियागंज से एक मौलवी को गिरफ्तार किया है। उस पर इस्लाम को लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट डालने वाले 27 वर्षीय युवक की हत्या करवाने का आरोप है। तो भाजपा ने सपा के अखिलेश यादव को उनके कार्यकाल में बढ़े अपराध पर बहस की चुनौती दी है, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया है। इसी बीच संयुक्त किसान मोर्चा आज पूरे देश में विश्वासघात दिवस मना रहा है। माना जा रहा है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को लिखी चिट्ठी में मोर्चे ने फिर से आंदोलन के संकेत दिए हैं।
उधर कोरोना संक्रमण से जूझ रहे देशवासियों के लिए राहत भरी खबर है। देश के कुछ राज्यों को छोड़कर अन्य स्थानों पर मरीजों की संख्या लगातार कम होती जा रही है। इसे राहत का संकेत माना जा रहा है। देश के इन पांच महत्वपूर्ण खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बजट सत्र की शुरुआत में दोनों सत्रों को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि सरकार के निरंतर प्रयासों से भारत एक बार फिर विश्व की सर्वाधिक तेजी से विकसित हो रही अर्थव्यवस्थाओं में से एक बन गया है। इस वित्त वर्ष के पहले सात महीनों में 48 बिलियन डॉलर का विदेशी निवेश आना इसका प्रमाण है कि अंतर्राष्ट्रीय निवेशक भारत के विकास को लेकर आश्वस्त है। सरकार की नीतियों की वजह से आज भारत उन देशों में है जहां इंटरनेट की कीमत सबसे कम है तथा स्मार्टफोन की कीमत भी सबसे कम है। इसका बहुत बड़ा लाभ भारत की नौजवान पीढ़ी को मिल रहा है। कोरोना के इस महासंकट में हमने बड़े बड़े देशों में खाद्यान्न की कमी और भूख की परेशानी देखी, लेकिन मेरी संवेदनशील सरकार ने इस बात का पूरा प्रयास किया कि सौ साल के इस सबसे बड़े संकट में कोई गरीब भूखा न रहे। देश में 80 फीसदी किसान छोटे किसान ही हैं, जिनका देश के विकास में अहम योगदान है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के माध्यम से 11 करोड़ से अधिक किसान परिवारों को एक लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं। इस निवेश से कृषि क्षेत्र में आज बड़े बदलाव दिखाई दे रहे हैं। मेरी सरकार की आस्था अंत्योदय के मूल मंत्र में है, जिसमें सामाजिक न्याय भी हो, समानता भी हो, सम्मान भी हो और समान अवसर भी हो। महिला सशक्तिकरण मेरी सरकार की उच्च प्राथमिकताओं में से एक है। गुजरात के आतंक निरोधी दस्ते ने पुरानी दिल्ली के दरियागंज से एक मौलवी को गिरफ्तार किया है। उस पर इस्लाम को लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट डालने वाले 27 वर्षीय युवक की हत्या करवाने का आरोप है। मौलाना कमर गनी उस्मानी ने अपने दो चेलों को गुजरात के धुंधुका निवासी युवक किशन भरवाड़ की हत्या के लिए उकसाया और उन्हें पिस्तौल भी दिया। मामले में एक और मौलाना मोहम्मद अयूब जावरवाला समेत कुल छह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। जमालपुर निवासी मौलाना जावरवाला पर पिस्टल और गोलियां उपलब्ध कराने का आरोप है। उधर गुजरात पुलिस के सोशल ऑपरेशन ग्रुप ने राजकोट के दो भाइयों को भी अरेस्ट किया है, जिन्होंने मौलाना को एक पिस्टल और पांच गोलियां दी थी। एटीएस के मुताबिक दिल्ली के इस मौलाना पर त्रिपुरा में भी सांप्रदायिक हिंसा भड़काने का आरोप है। एक अधिकारी ने मौलाना के बारे में बताया कि उसने तहरीक ए फरोग ए इस्लामी नामक एक संस्था बना रखी है। मौलाना के कहने पर ही शब्बीर चोपड़ा नामक के युवक ने 25 जनवरी को किशन भरवाड़ को मार दिया। मौलाना कमर गनी उस्मानी ने हत्या की साजिश में नाम आने और गिरफ्तारी से पहले एक चैनल से कहा था कि उसका संगठन इस्लाम का अपमान करने वालों और मुसलमानों पर हो रहे जुल्म के खिलाफ आवाज उठाता है।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर अब चुनावी मैदान में एक दूसरे को देखने तक की चर्चा होने लगी है। हर दल अपनी बढ़त बनाने के लिए विपक्षी पर हमलावर है। भारतीय जनता पार्टी ने कानून व्यवस्था के मुद्दे को चुनावी मैदान में स्थापित करने की कोशिश शुरू कर दी है। प्रदेश के चुनावी दंगल में उतरे केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ने सीधे पूर्व की अखिलेश यादव सरकार के कार्यकाल में अपराधियों को मिलने वाले संरक्षण के मसले पर हमला बोला। अखिलेश को उनके कार्यकाल में बड़े अपराध पर बहस की चुनौती दी। अब सपा अध्यक्ष ने उनकी चुनौती को स्वीकार कर लिया है। उन्होंने कहा कि बहस के लिए मैं तैयार हूं। दरअसल भाजपा के मुख्य चुनावी रणनीतिकार ने मुजफ्फरनगर में मतदाता संवाद के दौरान समाजवादी पार्टी पर झूठ बोलने और धारा प्रवाह झूठ बोलने का आरोप लगाया था। अब अखिलेश यादव ने अमित शाह के बयानों के आधार पर जवाबी हमला बोला है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति पर हम किसी भी जगह पर और कहीं भी उनके साथ बहस के लिए तैयार है। पलटवार करते हुए उन्होंने कहा कि बीजेपी में आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों का सैकड़ा पार होने वाला है। अब तक निन्यानवे आपराधिक छवि वाले उम्मीदवारों को वे टिकट दे चुके हैं। कृषि कानूनों के खिलाफ और अन्य मांगों को लेकर साल भर चलकर स्थगित हुआ किसान आंदोलन क्या दोबारा शुरू हो सकता है? दरअसल आज 31 जनवरी को पूरे देश में विश्वासघात दिवस मना रहे किसानों के नेतृत्वकर्ता संयुक्त किसान मोर्चा ने इशारा सोमवार को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को लिखी चिट्ठी में दिया है। पत्र में कहा गया है कि देश के किसानों ने केंद्र सरकार के किसान विरोधी कानूनों को रद्द करने, न्यूनतम समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी हासिल करने और अन्य किसान विरोधी नीतियों के खिलाफ एक अभूतपूर्व आंदोलन चलाया। इस आंदोलन के चलते आपके हस्ताक्षर से तीन किसान विरोधी कानूनों को रद्द किया गया। सरकार की ओर से मिले आश्वासन पर संयुक्त किसान मोर्चा ने दिल्ली के बॉर्डर पर लगे मोर्चा और तमाम धरना प्रदर्शनों को 11 दिसंबर से उठा लेने का निर्णय किया। मगर यह बताते हुए हमें बेहद दुख और रोष हो रहा है कि एक बार फिर देश के किसानों के साथ धोखा हुआ है। भारत सरकार के 9 दिसंबर के जिस पत्र के आधार पर हमने मोर्चे उठाने का फैसला किया था, सरकार ने उसमें से कोई वादा पूरा नहीं किया है। महामहिम, आप इस देश के मुखिया हैं। आप जानते हैं कि किसानों के अथक प्रयास से ही आर्थिक मंदी और लॉकडाउन के बावजूद भी देश का कृषि उत्पाद लगातार बढ़ा है। किसानों से खिलवाड़ करना पूरे देश के लिए आत्मघाती हो सकता है। कोरोना संक्रमण से जूझ रहे देशवासियों के लिए राहत भरी खबर है। देश के कुछ राज्यों को छोड़कर अन्य स्थानों पर मरीजों की संख्या लगातार कम होती जा रही है। इसे राहत का संकेत माना जा रहा है। आंकड़ों के अनुसार लगातार नौ दिन से कोरोना संक्रमण के नए मामले कम बने हुए हैं। 21 जनवरी को रिकॉर्ड तीन दशमलव चार सात लाख नए संक्रमण आए थे। उसके बाद से नए संक्रमणों में कमी आ रही है।
विशेषज्ञ मान रहे हैं कि तीसरी लहर की पीक पार हो चुकी है और यह धीरे धीरे खत्म होने की ओर है। हालाँकि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि वायरस का संक्रमण काल कुल चौदह दिनों का होता है, इसलिए अगले पाँच दिन के आंकड़े और देखे जाएँगे। इसके बाद अंतिम नतीजा निकाला जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार रविवार को कोरोना के दो दशमलव चौंतीस लाख नए संक्रमण दर्ज किए गए हैं और पिछले नौ दिनों से इसमें कमी का रुझान बना हुआ है। इस बीच लगातार एक और अच्छी स्थिति यह बनी है कि स्वस्थ होने वाले मरीजों की संख्या रोज बढ़ रही है। इससे सक्रिय मरीज तेजी से घट रहे हैं। संक्रमण दर में भी कमी आ रही है। राहत की बात यह है कि देश की पचहत्तर फीसदी वयस्क आबादी को टीके की दोनों खुराकें लगाई जा चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने यह जानकारी दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस उपलब्धि पर बधाई दी।
कनाडा में प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के कोरोना नियमों के खिलाफ पचास हजार ट्रक चालकों का विरोध प्रदर्शन लगातार दूसरे दिन भी जारी है। इन ट्रक चालकों ने कनाडा की संसद को घेर लिया है। वहीं हूतियों और यूएई की सेना के बीच जंग छिड़ी हुई है। इससे पूरे फारस की खाड़ी में तनाव है। इसी तनाव के बीच यूएई की पहली आधिकारिक यात्रा पर इजरायल के राष्ट्रपति अबू धाबी पहुंचे हैं। तो तालिबान और अमेरिका के बीच तलखियां लगातार बढ़ती दिखाई दे रही है। अमेरिकी फौज की वापसी के बाद से अफगानिस्तान में हालात दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं। इसी बीच नकदी के संकट से जूझ रहा पाकिस्तान चीन से तीन अरब डॉलर का कर्ज जुटाने की कोशिश में है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की अगले हफ्ते होने वाली चीन यात्रा में इस कर्ज पर सहमति बन सकती है। उधर नासा की नई खोज से पता चला है कि दो से ढाई अरब साल पहले मंगल की सतह पर पानी रहा होगा। इस जानकारी से मंगल पर भविष्य में पानी की तलाश को नई दिशा मिल सकती है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कनाडा में प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के कोरोना नियमों के खिलाफ पचास हजार ट्रक चालकों का विरोध प्रदर्शन लगातार दूसरे दिन भी जारी है। इन ट्रक चालकों ने कनाडा की संसद को घेर लिया है और प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो अभी भी परिवार के साथ सुरक्षित स्थान पर छिपे हुए हैं। इस बीच कई प्रदर्शनकारियों ने कनाडा की संसद के पास तानाशाह हिटलर के नाजी स्वास्तिक वाला झंडा लहरा दिया। याद रहे, भारत में किसानों पर ज्ञान देने वाले कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने ट्रक चालकों के खिलाफ विवादित टिप्पणी की है, जिससे ट्रक चालक बुरी तरह से नाराज है। वे अपने बीस हजार ट्रकों के साथ राजधानी पहुंच गए हैं। ओटावा की पुलिस ने कहा है कि हजारों की तादाद में प्रदर्शनकारी अपने वाहनों के साथ सड़कों पर मौजूद है। हालांकि इमरजेंसी के लिए सड़क पर अलग से लाइन बनाई गई है। खबरों के मुताबिक पूरे ओटावा शहर में कनाडा की संसद को और जाने वाले रास्ते को ट्रक चालकों ने रोक दिया है। करीब बीस हजार ट्रकों के इस काफिले को प्रदर्शनकारियों ने फ्रीडम कॉन्वॉय नाम दिया है। बताया जा रहा है कि यह एक जगह पर ट्रकों का दुनिया का सबसे बड़ा जमावड़ा है। खबरों के मुताबिक पूरे कनाडा से करीब एक सप्ताह की लंबी यात्रा करने के बाद ये विशालकाय ट्रक राजधानी ओटावा पहुंचे हैं। ये लोग कोरोना वैक्सीन को अनिवार्य किए जाने और कोविड प्रतिबंधों का जोरदार विरोध कर रहे हैं।
संयुक्त अरब अमीरात और इजराइल के बीच राजनयिक संबंध बहाली के बाद पहली बार अबू धाबी की यात्रा पर पहुंचे इजरायली राष्ट्रपति आइजक हर्जोग का ईरान समर्थक हूती विद्रोहियों ने मिसाइलों से स्वागत किया। यूएई की अधिकारियों ने बताया कि सोमवार अल सुबह दागी गई इस मिसाइल को बीच रास्ते में ही मार गिराया गया। हाल के दिनों में हूती विद्रोहियों का यह तीसरा हमला है। इस ताज़ा हमले से एक बार फिर से इजराइल और ईरान के बीच तनाव और बढ़ने की आशंका प्रबल हो गई है। बता दें कि ईरान के परमाणु कार्यक्रम को लेकर वियना में बातचीत चल रही है। वहीं हूतियों और यूएई की सेना के बीच जंग छिड़ी हुई है। इससे पूरे फारस की खाड़ी में तनाव है। इस तनाव के बीच यूएई की पहली आधिकारिक यात्रा पर अबू धाबी पहुंचे इजराइल के राष्ट्रपति ने शक्तिशाली शहजादे के साथ भेंटवार्ता की। करीब दो घंटे की बातचीत के दौरान हरजोग ने इस क्षेत्र के और देशों से इजराइल को मान्यता देने की अपील की तथा अबू धाबी पर हाल के हवाई हमलों की निंदा की। हूती विद्रोहियों ने इन हमलों की जिम्मेदारी ली थी। हरजोग की संयुक्त अरब अमीरात में छोटे एवं तेजी से उभरते यहूदी समुदाय से मिलने की संभावना है। तालिबान और अमेरिका के बीच तल्खियां लगातार बढ़ती दिखाई दे रही है। अमेरिकी फौज की वापसी के बाद से अफगानिस्तान में हालात दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं। तालिबान लगातार अमेरिका से अफगान सरकार के जब्त किए गए पैसों को जारी करने की अपील कर रहा है। इस बीच अमेरिकी नौसेना के एक रिटायर्ड अधिकारी को लेकर राष्ट्रपति जो बाइडेन तालिबान से खासे नाराज है। उन्होंने आरोप लगाया है कि तालिबान पिछले दो साल से अमेरिकी नौसेना के दिग्गज मार्क फ्रेरिच को बंधक बनाए हुए है। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि दो साल पहले अमेरिकी नौसेना के दिग्गज मार्क फ्रेरिच को अफगानिस्तान में बंधक बना लिया गया था। एक सिविल इंजीनियर जिसने अफगानिस्तान के लोगों की मदद करते हुए एक दशक बिताया, उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया है, फिर भी दो साल से तालिबान ने उन्हें बंदी बना रखा है। उन्होंने सख्त लहजे में कहा कि अमेरिकियों या किसी भी निर्दोष नागरिक की सुरक्षा को धमकाना अस्वीकार्य है और बंधक बनाना क्रूरता और कायरता का कार्य है। तालिबान तुरंत मार्क को रिहा करे। आशंका जताई जा रही है कि तालिबान अमेरिकी कैदियों के बदले बाइडेन प्रशासन से कोई डील करने की कोशिश कर रहा था। पाकिस्तान की माली हालत काफ़ी खराब है। वह एक बार फिर दुनिया के सामने झोली फैलाते नजर आ रहा है। बताया जा रहा है कि नकदी के संकट से जूझ रहा पाकिस्तान चीन से तीन अरब डॉलर का कर्ज जुटाने की कोशिश में है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की अगले हफ्ते होने वाली चीन यात्रा में इस कर्ज पर सहमति बन सकती है। खबर के मुताबिक इमरान तीन फरवरी को चीन की राजधानी बीजिंग का दौरा करेंगे। इस दौरान उनका चीन के शीर्ष नेताओं से मुलाकात का भी कार्यक्रम है। बता दें कि चीन पहले ही पाकिस्तान को 11 अरब डॉलर का कर्ज दे चुका है। पिछले वित्त वर्ष में पाकिस्तान ने ब्याज के तौर पर चीन को 26 अरब पाकिस्तानी रुपए का भुगतान किया था। इसके अलावा पाकिस्तान प्राथमिकता वाले छह क्षेत्रों में चीन का निवेश आकर्षित करने के लिए भी कोशिश में लगा हुआ है। इसके लिए पाकिस्तान चीन की करीब 75 कंपनियों को पश्चिम एशिया, अफ्रीका व विश्व के अन्य हिस्सों तक व्यापार मार्ग देने का भी भरोसा दिलाएगा। इससे ढुलाई और श्रम की लागत में कमी आएगी।
संघीय नियोजन व विकास मंत्री असद उमर ने कहा कि चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा प्राधिकरण के सक्रिय होने के बाद सरकार ने विदेशी निवेश जुटाने के लिए इन क्षेत्रों को चिन्हित किया है। चीन इसे दूरगामी प्रभाव वाली नजरों से देख रहा है और फंड देने के बदले कमाई का जरिया भी बना रहा है। मंगल ही एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर मानव जीवन की संभावनाएं है और दुनिया भर के विज्ञानी दशकों से इसे लेकर अध्ययनरत है। अब नासा की नई खोज से पता चला है कि दो से ढाई अरब साल पहले मंगल की सतह पर पानी रहा होगा। इस जानकारी से मंगल पर भविष्य में पानी की तलाश को नई दिशा मिल सकती है। दरअसल मंगल ही एक ऐसा ग्रह है जिस पर पृथ्वी की तरह अनेक समानताएं हैं। इस कारण इस ग्रह पर मानव बस्ती बसाने का सपना विज्ञानियों का है और इस दिशा में दुनिया भर की स्पेस एजेंसियां लगातार अध्ययनरत है। इस खोज से अब मंगल पर पानी की सही उम्र का पता चल गया है, जिससे मंगल पर हो रहे शोधों को नई दिशा मिल सकती है। पूर्व में हुए अध्ययन के आधार पर माना जाता था कि मंगल की सतह पर करीब तीन अरब साल पहले पानी रहा होगा और अब नई जानकारी से इस समयावधि में काफी अंतर आ गया है। नासा के मार्स रिकॉनिसेंस ऑर्बिट से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर यह नई जानकारी सामने आई है। इससे मंगल की सतह पर पानी के अस्तित्व का सही पता चलता है। नासा का एमआरओ साल 2006 से मंगल ग्रह का चक्कर लगा रहा है। इसी से लाल ग्रह पर यह जानकारी मिल पाई है। मंगल पर नासा अब तक अपने कई मिशनों के जरिए अनेक जानकारियां जुटा चुका है, जिनमें इस ग्रह पर पानी, नमक व लवण समेत कई खोज शामिल है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।